जय गुरुदेव, सभी को प्रणाम। गायत्री किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ सफ़ेद मटर के छोले, बहुत ही टेस्टी है। इसको ये एक कप है, मैं रात में इसको भिगो के रख दी थी और ये एक कप पानी है एक गिलास और इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी। इसको मैं कुकर में एक दो या तीन सीटी चढ़ा के रख देती हूँ। और ये कटे टमाटर एक एक कटे प्याज और अदरक और लहसुन और कटी हरी मिर्च एक एक। अब इसको अच्छे से मिक्सी में, ये देखिए अच्छे से मैंने इसको पीस लिया है। अब इसको मैं दो या तीन सीटी लगा देती हूँ। मैं दो तीन सीटी लगाई, ये देखिए अच्छे से मटर हो गए हैं बॉयल। अब मैंने ये तेल रखा, अच्छे से गर्म हो गए। एक छोटी चम्मच जीरा, ये एक थोड़ी सी ये दालचीनी और ये तेज पत्ते और ये मैंने दो लौंग डाल रही हूँ। और ये पीसे हुए मसाले अच्छे से मैंने इसमें ऐड कर दिए और इसे अच्छे से इस तरीके से चला लेने हैं मसाले को। ये देखिए इस तरीके से एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि मैंने उबले हुए मटर में भी थोड़े से हल्दी डाल रखी थी। इस तरीके से इसको चला लेना है। ये देखिए मसाले अच्छे से हो गए हैं। अब इसमें मैं उबले हुए मटर इसमें ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छे से चला लेने हैं। अब इसमें मैं एक कप पानी डाल रही हूँ। और नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच गरम मसाला। और ये मैं ड्राई कस्तूरी मेथी है, ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए, आइए सर्व करते। ये देखिए छोले मेरे बिल्कुल तैयार हैं। इस तरीके से आप भी बनाइए। ऊपर से मैंने कटे हरी धनिया के पत्ते डाल दिए। इसे आप पराठे पूरी के साथ भी खा सकते हैं। इस तरीके से आप भी बनाइए इस तरीके से छोले। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। Thank you for watching.